गुड मॉर्निंग बच्चों, उम्मीद है कि आप सब अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे, पूरे ध्यान से अपना काम कर रहे होंगे। आज के वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ कबीर के सबद या कबीर के पद। पिछले वीडियो में हमने कबीर की साखियाँ की थी, आज पद करेंगे। देखते हैं इनका पहला पद क्या है। मोको कहाँ ढूंढे बंदे, मैं तो तेरे पास में। ना मैं देवल, ना मैं मस्जिद, ना काबे कैलाश में। कबीर के पदों की ये जो पंक्तियाँ हैं, इनमें कबीर बताते हैं कि भगवान हमें क्या कहते हैं। मोको का अर्थ होता है मुझे। कहाँ ढूंढे बंदे, मैं तो तेरे पास में। भगवान हमें कहते हैं कि बंदे, हे इंसान, तू मुझे कहाँ ढूंढता फिरता है बाहर, मैं तो बिल्कुल तेरे पास हूँ। अगर ध्यान से देखे तो तेरे मन में हूँ। ना मैं देवल, देवल का अर्थ होता है देवालय अर्थात मंदिर। ना तो मैं मंदिर में हूँ और ना मैं मस्जिद में हूँ। ना काबे कैलाश में। काबा और कैलाश ये दोनों तीर्थ स्थल हैं। काबा मुस्लिमों का तीर्थ स्थल है और कैलाश हिंदुओं का। इन दोनों धर्मों के लोग यहाँ पर ईश्वर की प्राप्ति के लिए जाते हैं। लेकिन भगवान कहते हैं कि ना तो मुझे प्राप्त करने के लिए किसी तीर्थ स्थान की यात्रा करनी ज़रूरी है और ना ही मुझे मंदिर और मस्जिद में खोजने की ज़रूरत है, मैं तो वहाँ हूँ ही नहीं। अगर सच्ची श्रद्धा और प्रेम से अपने मन में झांक कर देखो तो मैं तो तुम्हारे पास हरदम हूँ। ना तो कोने क्रिया कर्म में, नहीं योग वैराग में। क्रियाकर्म का अर्थ यहाँ पे है पूजा पाठ करना, व्रत रखना, रोजे रखना, समाधि लगा के बैठना, छापे तिलक लगाना या टोपी पहनना, तीर्थ यात्रा वगैरह करना। मतलब भक्ति के नाम पर जो ढोंग किए जाते हैं, जो अंधविश्वास किए जाते हैं, उनको यहाँ पर क्रियाकर्म कहा है। भगवान कहते हैं कि मुझे प्राप्त करने के लिए किसी प्रकार के क्रियाकर्म या किसी प्रकार के ढोंग की आवश्यकता नहीं है। नहीं योग वैराग में। योग होती है योग साधना और वैराग का अर्थ होता है संन्यास ग्रहण करना। भगवान कहते हैं कि मुझे प्राप्त करने के लिए ना तो योग साधना की ज़रूरत है, ये बड़ी कड़ी तपस्या होती है, कड़ी साधना होती है, इसकी भी ज़रूरत नहीं है और ना ही संन्यास लेने की ज़रूरत है।
खोजी होए तो तुरतै मिली हो। अगर तुम सच्चे मन से मुझे खोजते हो, अगर तुम सच्चे खोजी हो तो मैं तुम्हें तुरंत मिल जाऊंगा। पल भर की तलाश में, एक पल की तलाश में मैं तुम्हें मिल सकता हूँ तुम्हारे मन के अंदर, लेकिन उसके लिए सच्चा हृदय, सच्ची भक्ति और सच्चे प्रेम की ज़रूरत है, निश्चल भक्ति की ज़रूरत है। कह कबीर सुनो भई साधो, सब श्वासों की सांस में। कबीर दास जी कहते हैं कि हे संतो सुनो, साधुओं सुनो, ईश्वर तो सब सांसों की सांस में समाये हुए हैं। यहाँ श्वासों की सांस का मतलब है सभी मनुष्यों की सांसों में, हर सांस सांस में भगवान का वास है। जब तक मनुष्य की सांस चलती है तब तक ईश्वर उसके अंदर समाया हुआ है। जब श्वास खत्म हो जाती है, आत्मा आज़ाद हो जाती है, तो परमात्मा भी आज़ाद हो जाते हैं। इसलिए परमात्मा तो पूरी सृष्टि के कण कण में समाये हुए हैं, हमारे मन में समाये हुए हैं। उनके लिए कहीं बाहर भटकने की ज़रूरत नहीं होती। अब हम इस पद की विशेषताएं देख लेते हैं। पहली विशेषता है कि यह पद सधुक्कड़ी भाषा में लिखा गया है। सधुक्कड़ी भाषा का अर्थ होता है साधुओं की भाषा, अर्थात मिलीजुली भाषा। दूसरी विशेषता है शांत तथा भक्ति रस का प्रयोग है। कबीरदास जी ने बड़े ही शांत भाव से बात की है, भगवान की भक्ति की बात की है, इसलिए यहाँ पर दो रस हैं, शांत रस और भक्ति रस। तीसरी विशेषता है आध्यात्मिक भावना को अभिव्यक्त किया गया है। जहाँ पर आत्मा परमात्मा की बात की जाती है वहाँ पर आध्यात्मिक भावना होती है। चौथी विशेषता है अनुप्रास तथा यमक अलंकार का प्रयोग किया गया है। हमने अभी इस पद में पढ़ा, दूसरी पंक्ति में था काबे कैलाश में, वहाँ क वर्ण की आवृत्ति हुई है, अर्थात क जो वर्ण है वो एक से अधिक बार लगातार आया है। ऐसे ही क्रिया कर्म में क वर्ण की आवृत्ति हुई, तो इन दोनों जगहों पर अनुप्रास अलंकार है। उसके बाद इस पद की अंतिम पंक्ति में हमने पढ़ा था श्वासों की श्वास में, यहाँ श्वास जो शब्द है वो एक से अधिक बार आया है और हर बार इसका अलग अर्थ निकला है। पहले श्वास का अर्थ है प्राणी और दूसरे श्वास का अर्थ है सांस जो प्राणी लेता है। तो दोनों शब्दों का अलग अर्थ होने के कारण यहाँ पर यमक अलंकार है। पांचवी विशेषता है ईश्वर को अपने हृदय में खोजने की बात कही गई है। ये तो हमने इस पद की व्याख्या में पढ़ा ही था।
आइए अब देखते हैं कबीरदास जी का दूसरा पद। संतो भाई आई ज्ञान की आंधी रे, भ्रम की टाटी सबे उड़ानी, माया रहन बांधी रे। इस पद में कबीरदास जी ने मनुष्य के जीवन को एक झोपड़ी की तरह दिखाया है। जब आंधी आती है तो झोपड़ी बिखर जाती है। इसी रूपक को लेकर यहाँ पर कबीरदास जी ने वर्णन किया है कि जब ज्ञान की आंधी आती है तो भ्रम की टाटी सबे उड़ानी। जो झोपड़ी के चारों तरफ चारों दिशाओं में टाटी लगी होती है, टाटी होती है बांस की पतली पतली खपच्चियों से बना हुआ एक तरह का पर्दा या जिसे चिक बोलते हैं, जो साइडों में लगी होती है, वो उड़ गई है। वो भ्रम की टाटी है, भ्रम का जाल है, वो आंधी आने से उड़ गया है। माया रहने बांधी रे, और इस भ्रम की टाटी को माया ने अपनी रस्सियों से बांधा हुआ है। अब क्या है, माया की रस्सियां टूट गई हैं, उसके बंधन खुल गए हैं और वो टाटी ज्ञान की आंधी से उड़ गई है। हिति चित्त की द्वैथूनी गिरानी। हिति चित्त की, चित्त होता है हृदय, द्वै का अर्थ है दो, थूनी का अर्थ है खंबा, गिरानी गिरा दी है, और हिति का अर्थ है स्वार्थी। कबीर दास जी कहते हैं कि हिति चित्त की द्वै थूनी गिरानी, कि हमारे स्वार्थी हृदय के दो खंभे थे वो भी गिर गए हैं। वो थे स्वार्थ और लालच। स्वार्थी हृदय के ये दोनों खंभे आंधी की वजह से गिर गए हैं। मोह बलिंडा टूटा। बलिंडा होता है बल्ली या शहतीर, ये एक लकड़ी का मोटा डंडा होता है जिसकी वजह से छत टिकी होती है, वो भी ज्ञान की आंधी में गिर गया है। मोह रूपी शहतीर या मोह रूपी बलिंडा या बल्ली जिसकी वजह से छत टिकी हुई थी वो भी गिर गया है, टूट गया है। तृष्णा छानी परी घर ऊपरी, और मनुष्य जीवन रूपी घर के ऊपर या झोपड़ी के ऊपर तृष्णा की जो छत पड़ी हुई थी, छानी का होता है अर्थ छप्पर, ऊपर वाली छप्पर वाली छत। तृष्णा रूपी जो छप्पर था घर के ऊपर या झोपड़ी के ऊपर, वो भी गिर गया है, ज्ञान की आंधी में उड़ गया है। कुबुद्धि का भांडा फूटा। कुबुद्धि का अर्थ होता है अज्ञान। ज्ञान की आंधी आने से क्या हो गया है, अज्ञान का भी भांडा फूट गया है, सब भेद खुल गया है।
जोग जुगती करी संतों बांधी। उसके बाद क्या किया? संतों ने योग जुगती से या अपनी साधना से, अपने उपायों से उसको फिर से बाँध दिया है। घर की छत को और दीवारों को फिर से बाँध दिया है। निर्चू चुवे ने पानी। निर्चू का अर्थ होता है थोड़ा सा भी, चुवे का अर्थ होता है रिसना। और उस छत को इतनी अच्छी तरह से बांधा है कि अब उसमें जरा सा भी पानी नहीं रिसता। अर्थात अब उसमें मोह, माया, स्वार्थ, अज्ञान आदि कोई भी बुरी बुराई प्रवेश नहीं कर सकती। आगे देखिए क्या कहते हैं। कूड़ कपट काया का निक्स्या। काया होता है शरीर, निक्षा का अर्थ निकल गया। ज्ञान की आंधी आने की वजह से हमारे शरीर में कपट छल का जो कूड़ा भरा हुआ था वो निकल गया है। हरि की गति जब जानी, जब हमने उस ज्ञान से हरि को जान लिया, भगवान को जान लिया, तो हमारे शरीर के सभी बुराइयाँ, सभी कूड़ा कचरा निकल गया है। आंधी पीछे जो जल बूठा, प्रेम हरिजन भीना, कहे कबीर भान के प्रगटे उदित भया तम खीना। आंधी पीछे जो जल बूठा, बूठा का अर्थ होता है बरसा। ये जो ज्ञान की आंधी आई थी, इसके बाद जो बारिश हुई, जो जल बरसा, उस जल में प्रेम हरिजन भीना, भगवान के प्रेम से सभी जन भीग गए। हरि का अर्थ है भगवान। ज्ञान रूपी आंधी आने के बाद भगवान के प्रेम की जो बारिश हुई, उसमें सभी लोग भीग गए। कह कबीर भान के प्रगटे, भान होता है सूर्य। कबीर दास जी कहते हैं कि जब सूर्य प्रकट होता है, जब सूर्य निकला तो क्या हुआ? उदित भया, हर जगह प्रकाश हो गया। उदित का अर्थ यहाँ पर है प्रकाश। जब सूर्य निकला तो हर जगह प्रकाश फैल गया, ज्ञान का उजाला हो गया। भया तम खीना, तम होता है अंधकार और खीना का अर्थ होता है क्षीण या कमजोर। तम यहाँ पर अज्ञान का रूपक है और प्रकाश ज्ञान का रूपक है। जब ज्ञान रूपी सूर्य निकलता है तो हर जगह प्रकाश फैल जाता है और अज्ञान रूपी अंधेरा कमजोर पड़ जाता है। अब दूसरे पद की विशेषताएँ देख लेते हैं। इस पद की भी भाषा वही सधुक्कड़ी भाषा है, शांत और भक्ति रस का प्रयोग है। इसमें भी आध्यात्मिक भावना को अभिव्यक्त किया गया है। चौथी विशेषता में अलंकारों में थोड़ा परिवर्तन है। इस पद में अनुप्रास और रूपक अलंकारों का प्रयोग है। जैसे ज्ञान की आंधी, भ्रम की टाटी, तृष्णा छानी, मोह बलिंडा, इन सभी बातों में रूपक अलंकार है। उसके बाद जैसे जोग जुगती, कूड़ कपट काया का कह कबीर, इन सभी शब्दों में अनुप्रास अलंकार है। पांचवी विशेषता है, इस पद में बताया गया है कि ज्ञान की आंधी से सभी दुर्गुण दूर हो जाते हैं। और छठी विशेषता है, अज्ञान का अंधकार मिट जाता है और ज्ञान का उजाला फैल जाता है जब ज्ञान की आंधी आती है तब।